बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
दोस्तों नमस्कार, मैं हूं Dr Sripati Tripathi. आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से कि कब लग रहा है साल का आखिरी सूर्य ग्रहण। जानिए दिन, तारीख और प्रभाव। साल का अंतिम सूर्य ग्रहण मार्गशीर्ष कृष्ण पक्ष शनिवार 4 दिसंबर 2021 को लगने वाला सूर्य ग्रहण भारत में दृश्य नहीं होगा। चंद्र ग्रहण की ही तरह सूर्य ग्रहण भी एक महत्वपूर्ण खगोलीय घटना है। ज्योतिष में ग्रहण को अशुभ घटनाओं में गिना जाता है। इस वजह से ग्रहण के दौरान शुभ कार्य और पूजा पाठ वर्जित माने जाते हैं। मान्यता है कि सूर्य ग्रहण के दौरान सूर्य पीड़ित हो जाते हैं, जिस कारण सूर्य की शुभता में कमी आ जाती है। आइए आपको साल के आखिरी सूर्य ग्रहण और उसके प्रभाव के बारे में बताते हैं। भारतीय मानक समयानुसार ग्रहण 4 दिसंबर 2021 दिन शनिवार को लगेगा। इस दिन मार्गशीर्ष महीने की कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि है। सूर्य ग्रहण 4 दिसंबर की सुबह दस, दस बजकर उनसठ मिनट पर शुरू होगा, जो दोपहर तीन बजकर सात मिनट पर समाप्त होगा। साल का आखिरी सूर्य ग्रहण अंटार्कटिका, दक्षिण अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया और दक्षिण अमेरिका में दिखाई देगा। इस ग्रहण को भारत में नहीं देखा जा सकेगा। ज्योतिष के अनुसार भारत में यह नहीं दिखाई देगा, जिसकी वजह से इसका sutak kaal भी मान्य नहीं होगा। वैसे तो सूर्य ग्रहण से 12 घंटे पहले sutak kaal लग जाता है। यह ग्रहण उपछाया होगा। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार पूर्ण ग्रहण होने पर ही sutak kaal मान्य होता है। आंशिक या उपछाया होने पर सूतक नियमों का पालन अनिवार्य नहीं होता। आपको बता दें कि इस समय जितना हो सके, चूंकि ग्रहण नहीं लग रहा, फिर भी इसका जितना यथोचित उपचार पूजन पाठ हो सके वह बेहतर रहेगा। तब तक के लिए दीजिए मुझे, मुझे इजाज़त। मिलते हैं अगले वीडियोज़ के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।